Hello friends, welcome to my official YouTube channel study material A to Z air force group C 2021 05 2021 के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि बहुत अच्छी पोस्ट थी दोस्तों सी एम टी डी की, और आप सभी का भी सपना होगा कि हम जो एक ड्राइवर ज़रूर बन जाएं Airforce group C में। और दोस्तों एक आसान नौकरी भी होती है सी एम टी डी की, और बहुत सारे कैंडिडेट ने अप्लाई किया है। और Admit card जो कब तक रिलीज किए जाएंगे और एग्जाम जो आपके कब से स्टार्ट हो रहे हैं और फॉर्म कब जो है कितने सारे आपके एक्सेप्ट रिजेक्ट पूरी अपडेट डिस्कस करने वाले हैं। तो जो भी कैंडिडेट नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों जो भी कोई भी अपडेट होती है Airforce group C या फिर आपकी कोई भी अपडेट आपका Airforce group C करते हैं तो सबसे पहले आपको चैनल पे अपडेट की जाती है। दोस्तों सबसे पहला जो सवाल है कि सर जीरो फाइव दो हज़ार इक्कीस स्लैश का आपका Admit card क्या अभी जो है कैंडिडेट के बारे में जो कि बार बार पूछ रहे हैं कि सर क्या जीरो फाइव दो हज़ार इक्कीस का Admit card आ चुका है? तो गाइज आपका जो जीरो फाइव दो हज़ार इक्कीस है उसके Admit card अभी तक रिलीज नहीं किए गए हैं, क्योंकि इसकी जो आपकी उनतीस यानी दोस्तों आपका जो अट्ठाईस नवंबर जो लास्ट डेट था ये उसके Admit card अभी तक रिलीज नहीं किए गए हैं। कब रिलीज किए जाएंगे पूरी चीज़ें डिस्कस करेंगे। जीरो फोर दो हज़ार इक्कीस है उसके Admit card आपके रिलीज कर दिए हैं, तो आपको बिल्कुल टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। जिनके रिलीज नहीं हुए हैं उनको भी बता दें कि आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए या फिर अपनी जो पोस्ट है वहां पे पता कर लीजिए कि आपका Admit card कहीं आ तो नहीं गया है और आपका एग्ज़ाम नहीं हो गया होगा, क्योंकि थोड़े ही बाकी रहे हैं जिनके अभी Admit card नहीं आए हैं जीरो फोर दो हज़ार इक्कीस के। आते ही दोस्तों आपको लगातार अपडेट यहाँ पे करते रहेंगे। अब दोस्तों जो जीरो फाइव दो हज़ार इक्कीस है उसके Admit card के बारे में डिस्कस कर लेते हैं कि आपका Admit card कब तक आएगा, क्योंकि दोस्तों आपकी जो नवंबर जो था वो सिर्फ फार्म फॉर्म भरने में चला गया। अब आपका जो नवंबर के बाद दोस्तों आपका जो यहाँ पे दिसंबर बचता है, और दिसंबर और सेकंड दोस्तों जनवरी के फर्स्ट वीक से आपके Admit card आने सभी के स्टार्ट हो जाएंगे और एग्ज़ाम जो आपके यहाँ पे जो स्टार्ट होगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका एग्ज़ाम जनवरी के सेकंड वीक तक आपके Admit card स्टार्ट हो जो है Admit card तो आ ही जाएंगे, आपकी एग्ज़ाम भी स्टार्ट हो जाएगी अगर दोस्तों सब कुछ सही रहा, क्योंकि आपके अब जो कोरोना भी दोस्तों यहाँ पे थोड़ा जो आपका इफेक्टिव हो सकता है, तो इसलिए आप जो यहाँ पे फोकस कीजिएगा और जो सी एम टी डी की जो पोस्ट है उनको लेने की कोशिश कीजिए। आपके लिए काफ़ी सारी पोस्ट आपकी बार प्रोवाइड करवाई गई है। कौन कैंडिडेट इच्छुक है जो सी एम टी डी चाहते हैं और सी एम टी डी पर एक अलग से वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा।
और दोस्तों आपके लिए यहाँ पे ये जो भर्ती है, इसके जो Admit card है वो आप नोट कर लीजिए कि जनवरी के सेकेंड वीक तक दोस्तों आपके सभी के Admit card आने स्टार्ट हो जाएंगे और आपकी एग्ज़ाम भी स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि Admit card के आने के दोस्तों तुरंत 10 दिन के भीतर भीतर आपका एग्ज़ाम जो यहाँ पे स्टार्ट हो जाता है। कुछ कैंडिडेट का तो सिर्फ 2-3 दिन ही मिलते हैं, तो आप अपने आप को प्रिपेयर कर लीजिए। अब बात कर लेते हैं कि आपके क्या एग्जामिनेशन पैटर्न में चेंज किया जाएगा। तो दोस्तों CMTD की पोस्ट है, हो सकता है कि आपकी सबसे ज़्यादा पोस्ट है तो उसमें जो आपका वहाँ पे CMTD के रिलेटेड कुछ जो मैटर डाला जा सकता है, तो उसके लिए आपको कोई मेहनत अलग से नहीं करनी है, उसको आपको बिल्कुल भी मत टच करना है। आपको जो syllabus है आपका, जितने चार सब्जेक्ट के अंदर syllabus है, जो नॉर्मली syllabus है, तो उसी को फोकस करना है। आपका जीके है तो उस पर स्टैटिक जीके है, और इंग्लिश है तो उसमें वोकेबलरी है, आपका मैथ्स है तो उसमें सिर्फ कैलकुलेशन पे आपको सिंप्लीफिकेशन कैलकुलेशन उसी पे आपको ध्यान में देना है, और आपके जो बच का रीजनिंग वो नॉर्मल आता है हर कोई कर देगा। तो बस यही आपके एग्जाम पैटर्न में कुछ भी ज़्यादा चेंज दोस्तों यहाँ पे देखने को नहीं मिलेंगे। अब आपके फॉर्म जिनके की वापस आ गए हैं उनका कुछ नहीं हो सकता। जो कैंडिडेट बार बार मैसेज कर रहे थे कि सर मेरा वापस आ गया है, कुछ नहीं हो सकता, ना ही आपको एग्ज़ाम देने दिया जाएगा दोस्तों, और ना ही आपका अब जो हो आपका कुछ हो सकता है। तो जिनका वापस आ गया है तो भाई कोई दिक्कत नहीं है, आप नेक्स्ट वैकेंसी का आप जो वेट कीजिएगा, नेक्स्ट वैकेंसी आएगी अपडेट जरूर करेंगे। तो बस गाइज यही आपको अपडेट करना था। जिनके रिजेक्ट हो गए हैं उसका कोई इफेक्ट नहीं है, और जिनके Admit card अगर किसी भी हाल में नहीं पहुंचते हैं तो उनके भी रिजेक्ट हो गए हैं, लेकिन वापस जिनके आ गए हैं उनके भाई रिजेक्ट ही माने जाएंगे। तो आप थोड़ा सा इस चीज़ को भी ध्यान दे लीजिए। तो गाइज बस ये अपडेट करना था। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करो, कमेंट करके बताओ कि आपको वीडियो में कौन सा पार्ट अच्छा लगा और आपके कौन से डाउट हैं कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, आपको इसी प्रकार की अपडेट हमेशा ही मिलती रहेगी। जय हिंद, जय भारत।